नमस्कार दोस्तों, मैं जेपी डांडिया आप सभी का आपके अपने YouTube channel Dandia electrical study पर एक बार फिर से स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज के इस वीडियो में देखेंगे कि DC जनित्र में Armature Reaction क्या होता है, आर्मेचर प्रतिक्रिया क्या होती है। दोस्तों, इसलिए इससे पिछले वीडियो में मैंने आपको बताया था कि Armature Reaction की परिभाषा बताई और Armature Reaction पढ़ने से पहले किन किन बातों को जानना आवश्यक था वो मैंने आपको बताया और अच्छे तरह से एक एक कॉन्सेप्ट को क्लियर करके आपको पढ़ाया। तो मुझे आशा कि आपको सारी बातें समझ में आ गई होंगी। मैंने क्या पढ़ा है, जीएनए क्या होती है, एमएनए क्या होती है, टीपीटी क्या होता है, एलपीटी क्या होता है, क्योंकि इनको जानना बहुत ही जरूरी होता है और परीक्षा में इनके ऊपर क्वेश्चन भी काफी बार आ चुके हैं। इसलिए Armature Reaction का संपूर्ण अध्ययन करने से पहले एक वीडियो मैंने इसीलिए बनाया था कि आप लोग अच्छी तरह इसकी जानकारी प्राप्त कर लो ताकि Armature Reaction समझने में आपको किसी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं हो। तो इसलिए मैंने आपको वो वो बताने के बाद आज उस टॉपिक को, Armature Reaction के टॉपिक को आज फिर से जारी रखते हुए आज उसका संपूर्ण अध्ययन करेंगे कि Armature Reaction होने से DC generator में क्या प्रभाव होते हैं, कि Armature Reaction DC generator में DC generator को किस प्रकार से प्रभावित करती है और उस प्रभाव के कारण Armature Reaction में क्या क्या समस्या उत्पन्न होती हैं और क्या क्या क्रिया होती है, उनके बारे में अध्ययन करते हैं। तो मैंने आपको बताया था कि Armature Reaction के बारे में आज पढ़ेंगे उनके प्रभाव। तो Armature Reaction, आर्मेचर प्रतिक्रिया, ये बताया था आपकी इसकी परिभाषा बताई थी मैंने आपको। आज फिर उसकी पूरी जानकारी प्राप्त करते हैं कि होता क्या है और किस प्रकार DC generator को प्रभावित करता है Armature Reaction, क्या समस्या आती है और क्या होता है। देखो, मैंने आपको बताया कि आर्मेचर द्वारा उत्पन्न चुंबकीय फ्लक्स का मुख्य चुंबकीय फ्लक्स पर पड़ने वाला प्रभाव Armature Reaction कहता है। अब आर्मेचर मुख्य चुंबकीय फ्लक्स को किस प्रकार से प्रभावित करता है और चुंबकीय फ्लक्स से प्रभावित होता है तो आर्मेचर में क्या क्या हानियां होती हैं या क्या क्या नुकसान होते हैं, क्या समस्याएं उत्पन्न होती हैं, वो समस्याएं देखनी है और प्रभावित तो आपको करेगा। देखो मैं आपको बताऊं, एक डायग्राम बताता हूं। देखो आपको मैंने मैंने आपको बताया कि ये आप लोगों ने आर्मेचर लिया, ये शंट फील्ड वाइंडिंग में एक शंट जनित्र के ऊपर आपको बता देता हूं। देखो फिर कंपाउंड सीरीज सब में एक ही होता है, ऐसे का अलग अलग नहीं है। देखो ये आप लोगों ने कार्बन ब्रुश लगाई, ये पिगटेल लगाई, ये सर्किट को पूरा किया, ठीक है, और यहां से आपने इसको लोड लगा दिया। और DC generator जब आपने पढ़ा होगा तो देखा होगा ये आई ए, यहां से आई ए आर्मेचर धारा निकलती है, ये दो भागों में बंटती है, एक I L है और एक I S H. मतलब अब क्या होगा, ये इसमें I S H है तो आर्मेचर के समानांतर में दोनों हैं, तो जब लोड बढ़ाएंगे या घटाएंगे, इसके, इससे बढ़ाने घटाने से I S H के ऊपर पर कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा, शंट फील्ड की धारा पर कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। तो प्रभावित क्या होगा, आप लोगों ने देखा होगा आई ए बराबर होता है I S H plus I L. तो I S H का मतलब कि शंट फील्ड की धारा कोई पर कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा, लेकिन I L का मान बढ़ने से, इस लोड के बढ़ने से लोड बढ़ेगा तो आई ए का मान बढ़ेगा, और आई ए का मान बढ़ेगा, आप लोगों को मैंने आपको बताया था कि आई ए का मान जब बढ़ता है तो आर्मेचर में धारा प्रवाहित होती है। अब सोचने वाली बात ही आती है, क्या यहां से लोड के मान को जीरो कर दें तो क्या लोड की, लोड लगा पाएंगे? लोड तो हटा दिया, तो क्या आर्मेचर की धारा बढ़ेगी? नहीं बढ़ेगी। तो मैंने आपको कंडीशन बताई थी कि जब आर DC generator पर लोड नहीं लगाते हैं तो कंडीशन क्या होती है, लोड लगाते हैं तो कंडीशन क्या होती है, लोड को अधिक और बढ़ा देते हैं तो कंडीशन क्या होती है। ठीक है, तो चाहे वो जनित्र कैसा भी हो, ठीक है, किस जनित्र में Armature Reaction दूर होती है, क्यों होती है, वो तो जनित्र की कंडीशन बताई जाएगी, लेकिन होती सभी जनित्र में Armature Reaction है। मैंने आपको बताया कि आर्मेचर प्रतिक्रिया के कारण, जो अभी तक आप लोगों ने जनरेटर पढ़े उसमें देखा था कि आर्मेचर प्रतिक्रिया के कारण वोल्टेज ड्रॉप होता है, ईएमएफ का मान कम होता है, टर्मिनल वोल्टेज का मान कम होता है, क्यों होता है वो आज उसका संपूर्ण अध्ययन करेंगे। जो काफी बार आपके सामने प्रश्न आया होगा, रोज पढ़ते आ रहे हैं, DC generator का अध्ययन किया तब पढ़ते आ रहे हैं कि Armature Reaction के कारण टर्मिनल वोल्टेज का मान कम हुआ। ठीक है, तो टर्मिनल वोल्टेज के कम होने के मैंने आपको दो कारण बताए थे, एक तो बताया था Armature Reaction और दूसरा बताया था आर्मेचर रेजिस्टेंस वोल्टेज ड्रॉप। ठीक है, आर्मेचर रेजिस्टेंस वोल्टेज ड्रॉप तो मैं ऑलरेडी पहले बता चुका हूं, बीच बीच में आप लोगों ने DC generator देखे हैं, नोट्स बनाए तो आप लोग लिखे भी होंगे, लेकिन आज उसका खुलासा करेंगे Armature Reaction होता क्या है। ठीक है, अब देखो उसके बारे में, ये सोचने वाली बात है कि ये दो पोल ले लिए मैंने आप लोगों को, गौर से देखना, एक एक Point to Point समझना। ये पोल लिए मैंने आपके दो, दो पोल का जनित्र लिया, जैसे ये, ये, ये सामने सर्किट डायग्राम है, ऐसे कोई आपको सर्किट डायग्राम के अनुसार बताऊंगा। जैसे ये आर्मेचर ले लिया आप लोगों ने, ये ले लिया आर्मेचर, आर्मेचर क्या होंगे, आर्मेचर चालक होंगे, ये आर्मेचर चालक है, ये आर्मेचर चालक है। अब आर्मेचर चालक आपको पता है, देखो मैंने आपको बताया कि आर्मेचर चालक एक वाइंडिंग के दो सिरे हैं, तो ये देखो जैसे ये चालक है, ये वाइंडिंग घूम के, जैसे ये चालक सामने है तो ये वाइंडिंग घूम के ऐसे आएगी, ये सामने ये आएगी, तो इस वाइंडिंग का ये सिरा आ गया, इस वाइंडिंग का ये सिरा आ गया, इस वाइंडिंग का मतलब कि आमने सामने होगी, एक वाइंडिंग का एक सिरा इधर रहेगा तो एक वाइंडिंग का एक सिरा इधर रहेगा, ठीक है ना, एक कुंडलन का। तो ये पोल कौन सा है, एन पोल, और ये पोल एस पोल। मान लीजिए कि ये वाइंडिंग इसके ऊपर कर रखी है आप लोगों ने और ये आर्मेचर है। अब यहाँ क्या होगा, देखो आप लोग देख चुके हो, यहाँ क्या होता है, यहाँ होता है कार्बन ब्रश, ये कार्बन ब्रुश गौर से देखना। अब कल देखिए आप लोगों ने देखा होगा कि आपके सामने दो अक्षेस आते हैं, एक आता है एम एन ए और एक आता है जे एन ए। मैंने आपको ये भी बताया कि पिछली वीडियो में कि जे एन ए क्या होती है। जे एन ए दो पोलों को बराबर बीच में भागे बांटने वाली रेखा होती है। दो पोलों को बताया हमने आपको, दो चुंबकीय चुंबकीय फ्लक्स को नहीं बताया। तो दो पोल ये है, तो इनके बीच में ये रेखा आती है। इसका मतलब कि चुंबकीय अक्ष, मैंने आपको ये भी बताया था कल कि ये जो सेंटर लाइन होती है ये होती है मैग्नेटिक अक्ष, चुंबकीय अक्ष होती है। तो जीएनए चुंबकीय अक्ष के लंबवत होती है, जीएनए इसके लंबवत ये रहेगी। तो ये क्या है, ये जीएनए। ये बता कि दो पोलों को बीच में से बांटने वाली रेखा जीएनए कहलाती है। ठीक है, अब, अब मैंने आपको ये बताया कि एमएनए क्या होती है। चुंबकीय क्षेत्र के को के सेंटर में चुंबकीय क्षेत्र को बीच में से बांटने वाली रेखा होती है। चुंबकीय क्षेत्र की बात की मैंने, पोलों की बात नहीं की, चुंबकीय क्षेत्र को। तो चुंबकीय क्षेत्र इसमें कैसा है, देखो ये चुंबकीय क्षेत्र ऐसे एन से एस की ओर चुंबकीय फ्लक्स है, ठीक है। तो ये चुंबकीय फ्लक्स ये ऐसे है, ये चुंबकीय फ्लक्स ऐसे, यहां से ऐसे, ये चुंबकीय फ्लक्स ये आ गया और यहां से निकला और ये आ गया चुंबकीय फ्लक्स ये। तो चुंबकीय फ्लक्स के सेंटर में ये आ गई, इसका मतलब कि जीएनए भी और एमएनए भी दोनों चुंबकीय अक्ष के लंबवत होती हैं, तो एमएनए भी यही रहेगी। मैंने आपको बताया लोड के अनुसार कौन सी रेखा बदलती है, यदि आपने नोट्स बनाए हो तो आपको याद होगा, लोड के अनुसार एमएनए खिसकती है, ठीक है। तो ये तो थी बात। अब मैंने आपको बताया कि टीपीटी क्या होता है, एलपीटी क्या होता है। आर्मेचर के घूमने की दिशा में जो आर्मेचर चालक सबसे पहले पोल के जिस सिरे के संपर्क में आएंगे वह एलपीटी होगा और जिस सिरे को छोड़ेंगे वह टीपीटी होगा। मान लीजिए कि आपका आर्मेचर ये क्लॉकवाइज घूम रहा है, ठीक है, तो एलपीटी ये आर्मेचर चालक यहां से आ गया, इस सिरे को सबसे जैसे ये चालक घुमा घूम के आया तो इसका ये हो गया एलपीटी और ये टीपीटी, ये एलपीटी और ये टीपीटी। ये मैंने कल आपके वीडियो में अच्छी तरह से सुनाया था, इसे पिछली वीडियो में आपको ध्यान होगा। अब आगे की बात करते हैं। मान लीजिए कि इस, इस जनित्र पर देखो, ये जनित्र, इसमें लोड नहीं लगाया आप लोगों ने, लोड नहीं लगाया तो आर्मेचर में धारा का मान नहीं होगा। अब आर्मेचर में धारा का मान नहीं होगा तो चुंबकीय फ्लक्स तो है लेकिन आर्मेचर में धारा नहीं है। ये क्या आपका, ये आर्मेचर है, ये क्या है, आर्मेचर चालक है। मान लीजिए कि आर्मेचर में कोई धारा प्रवाहित नहीं हुई, नहीं हुई ना, क्योंकि चुंबकीय फ्लक्स तो है, आर्मेचर में कोई धारा प्रवाहित नहीं हुई, तो आर्मेचर चालकों में कोई धारा प्रवाहित नहीं होगी। उस स्थिति में देखो एमएनए फिर भी वही है, ठीक है ना, ये एमएनए देखो, ये एमएनए है और ये जीएनए थी यहाँ पे और ये एमएनए, दोनों एक ही स्थान पर है। तो जनित्र की नो लोड की कंडीशन में एमएनए और जीएनए एक ही स्थान पर होते हैं, आर्मेचर में किसी प्रकार की कोई धारा प्रवाहित, लिख लेना, नो लोड पर आर्मेचर में कोई धारा प्रवाहित नहीं होती है और आर्मेचर द्वारा कोई चुंबकीय फ्लक्स स्थापित नहीं किया जाएगा। देखो इसमें धारा प्रवाहित नहीं होगी तो आर्मेचर चालक कोई चुंबकीय फ्लक्स स्थापित नहीं करेंगे और मुख्य चुंबकीय फ्लक्स समरूप वायु अंतराल में स्थापित होता रहेगा, समरूप रहेगा। ये वायु अंतराल है, देखो पोलों के और आर्मेचर के बीच में जो एयर गैप है वो एयर गैप, एयर गैप में आसानी से ये पोल शू के द्वारा और स्थापित होता रहेगा, कोई प्रकार का कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। इसका मतलब कि ये जनित्र कौन सा है, ये नो लोड कंडीशन आ गई। मैंने आपको नो लोड कंडीशन बताई, ये नो लोड कंडीशन आ गई, नो लोड DC जनरेटर, ये आ गया नो लोड, शून्य भार पर DC generator में दो पोल का जनरेटर में है। अब कंडीशन क्या है देखो, शून्य लोड पर आर्मेचर में कोई धारा प्रवाहित नहीं होगी। लिख लेना बात, एमएनए और जीएनए एक ही स्थान पर होंगी। परीक्षा में काफी बार पूछे जाते हैं कि शून्य लोड पर एमएनए की स्थिति कहां होगी, जीएनए तो अपने स्थान पर रहेगी और आर्मेचर में कोई धारा प्रवाहित नहीं होगी, आर्मेचर द्वारा कोई चुंबकीय फ्लक्स स्थापित नहीं होगा और मुख्य चुंबकीय फ्लक्स फाई एफ, ये फाई एफ मुख्य चुंबकीय फ्लक्स ये रहेगा, ये ये फाई एफ समरूप रहेगा। ठीक है, तो अब बताओ क्या आर्मेचर ने कोई प्रतिक्रिया की नहीं की, इसलिए कहते हैं नो लोड पर आर्मेचर DC generator के आर्मेचर में कोई रिएक्शन नहीं होती है। DC generator में नो लोड पर कोई आर्मेचर रिएक्शन नहीं होती है, जितना वोल्टेज होता है वही वोल्टेज बन के आता है। मान लीजिए कि यहाँ इसने 100 वोल्टेज बनाया आप लोगों के लिए, 100 वोल्टेज बना दिए, एक कंडीशन आ गई। दूसरी कंडीशन देखो, आपको बताता हूँ दूसरी कंडीशन क्या कहती है और क्या होता है। देखो अब जैसे कि ये आप लोगों ने आर्मेचर बनाया, दूसरी कंडीशन देखना, ये आर्म, ये आर्मेचर, ये आर्मेचर चालक होंगे आपके सामने, ये आर्मेचर चालक इसके, ठीक है। अब इसके चारों तरफ दो पोल, दो पोल का बनाते हैं, गौर से देखना है Point to Point, ये दो पोल का DC generator लिया आप लोगों ने, ये एन पोल और ये एस पोल, ये क्या रहेगी, ये एम एन ए ना सॉरी जी एन ए। चुंबकीय क्षेत्र ये है इसका, क्योंकि यहां से चुंबकीय क्षेत्र जाता है यहां आता है, क्योंकि एन से एस की ओर चुंबकीय फ्लक्स आता है, ये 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 चुंबकीय क्षेत्र की दिशा रहेगी, ऐसे रहेगी चुंबकीय क्षेत्र की दिशा, और ये क्या है आपका आर्मेचर है। अब एक Point to Point देखते जाना, आपको मैं बताऊंगा कि कितनी मस्ती समझ में आएगा आप लोगों को। यहाँ क्या है, नो लोड की कंडीशन में, यहाँ है आपकी एम एन ए, ये भी एक नो लोड की कंडीशन में आती है। अब सपोज करो यहां से आप लोगों ने लोड लगाया, लोड के स्विच को ऑन किया, ऑन करते क्या होगा, आर्मेचर चालकों में धारा प्रवाहित होगी, क्योंकि लोड को ऑन करते लोड बढ़ाएंगे तो आर्मेचर में धारा प्रवाहित होगी, आर्मेचर चालकों में धारा प्रवाहित होगी। और आप लोगों को बताया कि आर्मेचर चालकों में धारा प्रवाहित होती है, कहीं भी किसी भी चालक में जब धारा प्रवाहित होती है तो उसके चारों तरफ चुंबकीय फ्लक्स स्थापित होता है। तो क्या यहां इन चालकों में चुंबकीय फ्लक्स स्थापित नहीं होगा? होगा। तो कैसा होगा, बात आती नहीं। अब आप लोगों को पता है किसी चालक का चुंबकीय क्षेत्र जब ज्ञात करते हैं तो देखो ये ये मुड़ी हुई उंगलियां चुंबकीय क्षेत्र की दिशा, ये अंगूठा धारा की दिशा में रहेगा। अब मान लीजिए कि आप लोगों को आर्मेचर को कैसे घुमाया, ये ऐसे घुमाया आर्मेचर को, ठीक है। ये जी एन ए अपने जी एन ए मैंने अपने स्थान पर है, ये एल पी टी रहेगा, ये टी पी टी रहेगा, ये एल पी टी और ये आप लोगों को टी पी टी। ये नहीं समझ में आए तो पिछले वीडियो को गौर से देखो, नोट सुनाओ, आपके अच्छी तरह समझ में आएगा टी पी टी एल पी टी क्या होती है। आप गौर से देखना, आप लोगों ने आर्मेचर को ऐसे घुमाया तो एन पोल के संपर्क में मैंने आपको बताया कि एन पोल के लंबवत में जो भी हिस्सा रहेगा आर्मेचर, जो भी चालक रहेंगे उनमें क्या रहेगा, पॉजिटिव ईएमएफ रहेगा। एस पोल के संपर्क में रहेगा लंबवत, जो भी क्या रहेगा, नेगेटिव ईएमएफ रहेगा। अब मान लीजिए कि धारा देखो ये ने, अब इसमें इसको ऐसे घुमाया आप लोगों ने तो धारा की दिशा क्या रहेगी, ये चालक धारा ऐसे जा रही है। आप फ्लेमिंग के दाएं हाथ के नियम अनुसार चालक में ईएमएफ की दिशा ज्ञात करोगे तो ये धारा की दिशा ऐसे जाएगी। तो मान लीजिए कि धारा की दिशा ऐसे जा रही है, मैं आपको मैंने बताया था, याद होगा आप लोगों को कि यहाँ क्रॉस का निशान क्या बताता है और डॉट का निशान क्या बताता है। जिस चालक में धारा अंदर जाती है वो क्रॉस और जिसमें से धारा बाहर आती है वो डॉट। तो धारा ऐसे बाहर आ गई, तो इसका चुंबकीय फ्लक्स कैसा रहेगा, देखो यहाँ चालकों में, कौन से चालकों में, इसमें क्रॉस लगाएंगे, ये क्रॉस, ये क्रॉस, इनमें क्या धारा अंदर जा रही है, और इन चालकों में धारा डॉट लगा दो, ये बाहर आ रही है धारा, माइनस लगा दो, डॉट लगा दो, ये लगा दिया, बाहर आ रही है। तो अब इस चालक का देखो, इसका चुंबकीय फ्लक्स कैसे ज्ञात करें, देखो इस चालक का चुंबकीय फ्लक्स, ये धारा अंदर गई और ये मुड़ी हुई उंगलियां चुंबकीय क्षेत्र की दिशा दर्शाती हैं, तो इसका चुंबकीय फ्लक्स ये हो गया, ये ये ऐसे घूमेगा इसका चुंबकीय फ्लक्स। तो इन चालकों में चुंबकीय फ्लक्स कैसे घूमेगा, ये ऐसे ऐसे घूमेगा, इन इसमें भी ऐसे घूमेगा, इसमें भी ऐसे घूमेगा, इसमें भी ऐसे घूमेगा, और देखो ठीक है, और ये चालक ऐसे, इसमें धारा बाहर आ रही है तो धारा बाहर आ रही है, ये ऐसे, तो इसका चुंबकीय फ्लक्स कैसा होगा, इसका चुंबकीय फ्लक्स ऐसे होगा, ये चुंबकीय फ्लक्स ऐसे होगा। इसमें चुंबकीय फ्लक्स ये घूम रहा है, इसमें चुंबकीय फ्लक्स ये घूम रहा है, गौर से देखना। अब बात आ गई कि इसका चुंबक, आधे आर्मेचर का चुंबकीय फ्लक्स तो ऐसे और आधे आर्मेचर का चुंबकीय फ्लक्स ऐसे, एन पोल के संपर्क में जो भी चालक तार उनका चुंबकीय फ्लक्स ऐसे रहेगा और इसका ऐसे रहेगा। कुल चुंबकीय फ्लक्स तो जा ही रहा है। ये चुंबकीय फ्लक्स किसका दर्शा रहे हैं, ये चुंबकीय फ्लक्स सिर्फ आर्मेचर का दर्शा रहे हैं, मुख्य चुंबकीय फ्लक्स तो ये जा ही रहा है इधर से सीधे सीधे, ठीक है, और आर्मेचर में ईएमएफ उत्पन्न होगा। बात आ गई समझ में। अब देखो कैसी कंडीशन आएगी, लास्ट में कंडीशन ये आएगी कि इसका चुंबकीय फ्लक्स कैसा रहेगा, इसका चुंबकीय फ्लक्स ये रहेगा, ये ये चुंबकीय फ्लक्स रहेगा ऐसे, और इसका चुंबकीय फ्लक्स ये ऐसे, ये चुंबकीय फ्लक्स ऐसा रहेगा, ठीक है, और ये चुंबकीय ये चुंबकीय फ्लक्स ये रहेगा और ये चुंबकीय फ्लक्स ये रहेगा। और यहां रहेंगे आपको आपको पता है कि एम एन ए पर क्या है, एम एन ए पर आप लोगों ने लगाया था ये कार्बन ब्रुश एम एन ए पर। अब गौर से देखना आगे कंडीशन क्या आती है, कंडीशन बहुत ज्यादा बढ़िया आएगी। यहां तक रहेंगे, ये चुंबकीय फ्लक्स ऐसे रहेगा और ये चुंबकीय फ्लक्स आधे का ऐसे रहेगा और ये चुंबकीय फ्लक्स ऐसे जा रहा है। कौन सा चुंबकीय फ्लक्स, ये मुख्य चुंबकीय फ्लक्स ये जा रहा है ऐसे, ये ऐसे चुंबकीय फ्लक्स, मुख्य चुंबकीय फ्लक्स जा रहा है। अब ये दो चुंबकीय फ्लक्स हो गया अपने स्थान पर, एक तो हो गया आर्मेचर का और एक हो गया मुख्य चुंबकीय फ्लक्स, ठीक है। अब मुख्य चुंबकीय फ्लक्स तो ये अपने स्थान पर, क्योंकि मुख्य चुंबकीय फ्लक्स तो ये वाइंडिंग स्थापित करती है और आर्मेचर का चुंबकीय फ्लक्स ये हो गया, ठीक है। कंडीशन कौन सी आ गई कि ये चुंबकीय फ्लक्स तो ऐसे जाएगा ऐसे, और ये चुंबकीय फ्लक्स वापस इस दिशा में आ रहा है, ठीक है ना। ये इसका दो भागों में बटेगा, एक तो ऐसे बटेगा ऐसे और यहाँ ऐसे बटेगा ऐसे, ठीक है। ये चुंबकीय फ्लक्स ऐसे जाएगा तो ये चुंबकीय फ्लक्स इसको प्रभावित करेगा। जब तक ये चुंबकीय फ्लक्स मजबूत है इससे, तब तक ईएमएफ का मान उत्पन्न होता रहेगा। ये चुंबकीय फ्लक्स इससे कमजोर पड़ जाएगा तो फिर ईएमएफ का मान नहीं होगा, मतलब कि ईएमएफ का मान डाउन होना शुरू हो जाएगा। अब कंडीशन आ गई यहाँ पे, देखो ये कंडीशन कब आ गई कि जब आर्मेचर पर आपने लोड डालना शुरू किया, ठीक है। तो क्या होगा, लोड डालेंगे I L का मान बढ़ेगा। देखो लोड डाला, ये बढ़ी, ये बढ़ी तो आई आई एल का मान बढ़ेगा, ये बढ़ेगा तो क्या होगा, आई ए का मान बढ़ेगा, और आई ए का मान बढ़ेगा तो फाई ए का मान बढ़ेगा। फाई ए क्या है, आर्मेचर का चुंबकीय फ्लक्स, ये आर्मेचर का चुंबकीय फ्लक्स ये बढ़ेगा, ये बढ़ेगा तो अब आपके पास आ गए दो चुंबकीय फ्लक्स, ठीक है। अब ये चुंबकीय फ्लक्स घूमना शुरू हो जाएगा। कैसे घूमेगा देखो, ये चुंबकीय फ्लक्स आपको तीसरा चित्र बना के दिखाता हूं। एक कंडीशन ये आ गई, लोड डाला, ठीक है ना, लोड डालेंगे तो तीसरा चुंबकीय फ्लक्स ऐसे आएगा। ये आर्मेचर लिया आप लोगों ने और ये ले लिया आपने दो पोल, ये एयर गैप। और अब बताता हूं आर्मेचर चालकों के द्वारा क्या होता है, कंडीशन क्या थी। देखो ये आर्मेचर चालक ये ले लिया, ये आ गए, और इनके इनके क्रॉस क्रॉस दिखा देता हूं आपको। इनके अंदर क्या था, क्रॉस था, क्योंकि ईएमएफ की दिशा ये अंदर जा रही है और उन चालकों में से बाहर आ रही है, ये क्रॉस और ये डॉट, ये इसका चुंबकीय फ्लक्स ऐसे है, ये ये चुंबकीय फ्लक्स तो ऐसे जा रहा है, कौन सा मुख्य चुंबकीय फ्लक्स ये जा रहा है, और इसका चुंबकीय फ्लक्स ऐसे है। तो कंडीशन क्या आएगी लास्ट में कि ये मुख्य चुंबकीय फ्लक्स कहां से जाएगा, यहां से जाएगा, देखो यहां से। अब घूमता घूमता किधर से आएगा, गौर से देखना कि मुख्य चुंबकीय फ्लक्स की कंडीशन यहां से आएगा, ये चुंबकीय फ्लक्स इसको प्रभावित करके तिरछा हो जाएगा ऐसे, ठीक है। तो यहां क्या था देखो, यहां टीपीटी और यहां एलपीटी और यहां टीपीटी और ये एलपीटी, ये आपकी जीएनए और यहां क्या थी, यही आपकी एमएनए। गौर से देखना, यही आपकी क्या है, यही आपकी एमएनए, दोनों कंडीशन आ गई, ठीक है। तो अब क्या होगा देखो, ये चुंबकीय फ्लक्स कहां से जाएगा, ऐसे जाएगा घूमता घूमता, और यहां से ऐसे आएगा, ये चुंब इसको करेगा, और ये चुंबकीय फ्लक्स यहां देखो, ये ये चुंबकीय फ्लक्स ऐसा है और इसका चुंबकीय फ्लक्स ऐसा है, तो ये चुंबकीय फ्लक्स इसको अपने अपने साथ लेगा, तो इसको थोड़ी तिरछा करेगा ऐसे, और यहां से ऐसे इसको ऐसे लेगा, ऐसे ये चुंबकीय फ्लक्स जाएगा यहां से जाएगा, ये इसको साथ लेगा और ये चुंबकीय फ्लक्स, क्योंकि ये इसको नीचे धकेल देगा, ठीक है ना, ये इसको नीचे धकेलेगा और ये चुंबकीय फ्लक्स यहाँ से, और ये इसको, ये चुंबकीय फ्लक्स इसको ऊपर धकेलेगा, ये इसको ऐसे धकेलेगा, ये ऐसे धकेलेगा और तिरछा हो जाएगा चुंबकीय फ्लक्स ऐसे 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 चला जाएगा। तो एलपीटी यहां से खाली और एलपीटी यहां से खाली, गौर से देखो तो चुंबकीय फ्लक्स तिरछा हुआ, तो चुंबकीय फ्लक्स का ये हो गया विरूपण। मैंने आपको बताया कि Armature Reaction के दो प्रभाव होते हैं, कौन कौन से? देखो Armature Reaction के कौन कौन से दो प्रभाव बताया आपको मैंने। एक तो होता है चुंबकीय विक्षोभ प्रभाव, एक तो ये होता है, और दूसरा प्रभाव कौन सा? विचुंबकन का प्रभाव। दो प्रभाव हो गए, इसको बोलते हैं Cross Magnetic Effect, magnetic effect, और उसको बोलते हैं डीमैग्नेटाइज का इफेक्ट। इफेक्ट दो प्रभाव होते हैं, ठीक है। अब आगे समझ में, तो अब देखो ये चुंबकीय फ्लक्स यहां से तिरछा हुआ, कहां से? ये चुंबकीय फ्लक्स यहां से ऐसे तिरछा हुआ, गौर से देखो, ये चुंबकीय फ्लक्स यहां से तिरछा हुआ, तिरछा होने तो इस प्रभाव को कहते हैं कि चुंबकीय फ्लक्स का विरूपण हो गया, ये तिरछा हो गया, एक एलपीटी से टीपीटी की तरफ तिरछा हो गया, हो गया तिरछा। अब तिरछा हुआ तो मैंने आपको बताया कि जीएनए किसकी ये रेखा है, ये जीएनए दो पोलों को बांटने वाली रेखा है। एमएनए क्या है? एमएनए चुंबकीय फ्लक्स के बीच की रेखा है। तो चुंबकीय फ्लक्स पहले तो ऐसे सीधा था तो एमएनए यहां थी, चुंबकीय फ्लक्स यहां से तिरछा हो गया, किसके कारण? इस आर्मेचर के फ्लक्स के कारण मेन चुंबकीय फ्लक्स तिरछा हो गया, टीपीटी की तरफ अधिक, यहां टीपीटी था, यहां से यहां टीपीटी से टीपीटी की तरफ अधिक हो गया, ऐसे तिरछा हो गया, ठीक है। अब गौर से देखो तिरछा कैसे हुआ, ऐसे तिरछा हुआ चुंबकीय, मेन चुंबकीय फ्लक्स की कंडीशन कौन सी आ गई, ये आ गई। तो क्या एमएनए यहां नहीं आएगी? आएगी नहीं, तो एमएनए खिसक कर कहां आ गई? एमएनए खिसक कर आ गई ये यहां पे, ये आ गई, ये कौन सी आ गई? एमएनए। और ये कार्बन ब्रुश यहां पर थे आपके सेंटर में। तो अब आ गई बात कि एमएनए जब खिसक जाते, कब खिसकी? आर्मेचर पर लोड डाला, जनित्र पर लोड डाला तो एमएनए खिसक के होगी। तो आर्मेचर द्वारा उत्पन्न चुंबकीय फ्लक्स अधिक होने से, ठीक, अर्थात आर्मेचर चुंबकीय फ्लक्स से मुख्य चुंबकीय फ्लक्स प्रभावित हुआ कि नहीं हुआ? हुआ। एलपीटी के निकट देखो, एलपीटी के निकट चुंबकीय फ्लक्स कमजोर हुआ कि नहीं हुआ? हुआ। टीपीटी के निकट चुंबकीय फ्लक्स अधिक शक्तिशाली हुआ कि नहीं हुआ? हुआ। तो कहते हैं कि जब चुंबकीय फ्लक्स का विरूपण हो जाता है, चुंबकीय फ्लक्स तिरछा हो जाता है, एलपीटी के पास कम और टीपीटी के पास अधिक हो जाता है, इस प्रभाव को कहते हैं क्रॉस मैग्नेटाइज इफेक्ट। ये Armature Reaction का पहला प्रभाव आता है।
समझ गए आप, ये Armature Reaction का पहला प्रभाव आता है। इस प्रभाव से क्या होगा, देखो कार्बन ब्रुश कहाँ होने चाहिए, मैंने आपको बताया कार्बन ब्रुश एमएनए पर होने चाहिए। बोलो एमएनए खिसकी कि नहीं खिसकी, खिसक गई तो क्या कार्बन ब्रुश यहाँ वोल्टेज देंगे? नहीं, यहाँ तो क्योंकि एमएनए पर कोई ईएमएफ उत्पन्न नहीं होता, जहां ईएमएफ उत्पन्न नहीं होता वहीं कार्बन ब्रुश होते हैं, वहीं ब्रुश लगाए जाते हैं। तो क्या है यहाँ स्पार्किंग नहीं होगी, इसलिए कहते हैं एमएनए जब खिसक जाती है तो DC generator में क्या होता है, कार्बन ब्रुशों पर स्पार्किंग शुरू हो जाती है। ठीक है, कार्बन ब्रुशों पर स्पार्किंग शुरू हो जाती है। तो इस इफेक्ट से क्या होगा, इससे क्या होगा, देखो ये इफेक्ट है अपने, इससे क्या होगा, ब्रुश पर स्पार्किंग शुरू हो जाएगी। एक सबसे बड़ा कारण कि Cross Magnetic Effect होने, Armature Reaction के Cross Magnetic Effect होने से DC generator पर क्या प्रभाव पड़ेगा, ब्रुशों पर या कम्यूटेटर व ब्रुशों के बीच में स्पार्किंग शुरू हो जाएगी। आगे बात, इसको दूर कैसे करेंगे, आपको ये एक वीडियो और बनाएंगे दूर करने के लिए। अब देखो यहां से कार्बन ब्रुशों को खिसकाएंगे, एमएनए पर ले आएंगे, यहां लगा देंगे एमएनए, ये लगा दिया कार्बन ब्रुश एमएनए पर लगा दिया। इसलिए इस प्रभाव को दूर करने के लिए कार्बन ब्रुशों को एमएनए पर खिसका देंगे। अब आप लोग यदि नोट्स बनाए होंगे तो ये कमेंट्स में जरूर बताना मेरे को, मैं नहीं बताऊंगा, आप लोग नोट्स बनाए हैं, अगले वीडियो में मैं आपको इसका आंसर जरूर दूंगा। एक मेरा क्वेश्चन है कि कार्बन ब्रुशों को किसकी सहायता से खिसकाएंगे आप, कार्बन ब्रुशों को किसकी सहायता से एमएनए पर लेकर आएंगे, वो नाम जरूर बताना, उस इक्विपमेंट या उस उपकरण का नाम बताना कि कार्बन ब्रुशों को खिसकाकर एमएनए पर ले, किसकी सहायता से कार्बन ब्रुशों को खिसकाएंगे, उसका नाम बताना, फिर बताता हूं। तो उस इक्विपमेंट की सहायता से जो आपको मैंने बताया, ये कमेंट्स में जरूर बताना मेरे को कि उसके सहायता से कार्बन ब्रुशों को एमएनए पर लाया जाता है और स्पार्किंग दूर हो जाती है। ये आपको कैसे पता लगेगा कि एमएनए यहीं पर ही है, ये आपको एक्सपेरिमेंट करके अगले वीडियो में बताएंगे आपको कि ये एमएनए यहीं पर ही है। तो एक इफेक्ट हो गया अपना Cross Magnetic Effect, जो कि कार्बन ब्रुश में या ब्रुशों पर स्पार्किंग शुरू करती है। और कब होता है, ये यहां से होता है कि लोड डालते तब बात। अब देखो क्या हुआ, निष्कर्ष क्या निकला इसका कि चुंबकीय विक्षोभ प्रभाव से। तो Armature Reaction के नोट लगा के लिखना, Armature Reaction के चुंबकीय विक्षोभ प्रभाव से ये Cross Magnetic Effect के कारण आर्मेचर के घूमने की दिशा में एमएनए किधर खिसकेगी, इधर खिसकेगी या इधर खिसकेगी, इधर किधर, आर्मेचर के घूमने, आर्मेचर के घूमने की दिशा क्या थी, ये थी, ये थी। तो नोट लगा के लिखना बात कि आर्मेचर, Armature Reaction के चुंबकीय विक्षोभ प्रभाव या क्रॉस मैग्नेटिक के कारण आर्मेचर के घूमने की दिशा में एमएनए जीएनए से, एमएनए कहां से, जी एमएनए जीएनए से कुछ डिग्री अपने स्थान को छोड़कर खिसक जाती है, अपने स्थान को छोड़कर खिसक जाती है, जिसके कारण आर्मेचर में चुंबकीय विक्षोभ प्रभाव होता है और उस प्रभाव के कारण DC generator के कम्यूटेटर पर कार्बन ब्रुशों में स्पार्किंग शुरू हो जाती है।
बस ये तो इसका Cross Magnetic Effect था। अब इसका मैं आपको ये एक छोटा सा ग्राफ बना के दिखाऊं। देखो ये लिया आप लोगों ने, ये इस ग्राफ को देखना, गौर से देखना आप, ठीक है। ये ये क्या है, ये आपकी एम एन ए है, एम एन ए, ठीक है, ये आपकी क्या है, एम एन ए है, गौर से देखना। और ये ये आपका फाई ए, ठीक है, ये आपका फाई ए। अब देखो बात, ये एम एन ए, ये फाई ए, ठीक है। और यहां से लिख लो आप लोगों ने, ये ले लिया मानेगी फाई एफ या फाई एम। फाई एफ का चुंबकीय फ्लक्स और ये आप मुख्य चुंबकीय, मेन चुंबकीय फ्लक्स या फील्ड फ्लक्स का मान होता है। दो बातें आगे। तो अब देखो M N A, M N A ने फील्ड फ्लक्स, अब जो कोई आर्मेचर में ये अपने आर्मेचर नहीं थी तो एम एन ए नब्बे डिग्री यहाँ पे है, लेकिन अब क्या होगा, ये मुख्य चुंबकीय फ्लक्स किससे प्रभावित होगा, आर्मेचर के चुंबकीय फ्लक्स से, और मुख्य चुंबकीय फ्लक्स ये आ गया। जब आर्मेचर में ईएमएफ चुंबकीय फ्लक्स उत्पन्न हो जाता है तो ये चुंबकीय फ्लक्स इससे प्रभावित होकर नीचे आ जाता है, ये फाई एफ आ गया। तो पहले आर्मेचर ये थी, तो अब क्या आ गया, एम एन ए यहां पर आ जाएगी, ये आ गई एम एन ए। मैंने आपको बताया था कि मुख्य चुंबकीय फ्लक्स के सेंटर में लंबवत होती है ये रेखा, देखो ये लंबवत है, ये आ गई नब्बे डिग्री। तो याद रखना कि एम एन ए क्या होती है कि मुख्य चुंबकीय फ्लक्स के लंबवत होती है, तो मुख्य चुंबकीय फ्लक्स खिसक के यहां आ गया तो लंबवत की एम एन ए की नई दिशा ये आ गई। ये क्या है, ये इसको बोलते हैं रिजल्टेंट चुंबकीय फ्लक्स या मुख्य चुंबकीय फ्लक्स, परिणामी चुंबकीय फ्लक्स। ये नीचे क्यों खिसका, कितने डिग्री खिसका, देखो ये ये डिग्री खिसका क्योंकि आर्मेचर का चुंबकीय फ्लक्स स्थापित हो उसी नीचे की तरफ आ गया, तो इसको कहते हैं फाई आर. फाई आर तो ये था, फाई आर ये हो गया आपका रिजल्टेंट चुंबकीय फ्लक्स से एम एन ए नब्बे डिग्री पर ही रहेगी। ये तो एक प्रभाव था। दूसरा देखते हैं विचुंबकन का प्रभाव क्या होता है, उससे आ, क्या फर्क पड़ता है, क्या प्रभावित होता है उससे, ठीक है। अब देखो मैं आपको इसी चित्र पे दूसरा चित्र बना के दिखाता हूं। देखो मान लीजिए कि दूसरे इस दूसरे प्रभाव की बात करते हैं, कौन से की, विचुंबकन प्रभाव की बात करते हैं। Armature Reaction के कारण विचुंबकन डीमैग्नेटाइज, डीमैग्नेटाइज इफेक्ट, इसकी बात करते हैं। देखो ये बहुत सिंपल है। अब क्या हुआ, आप लोगों ने धीरे धीरे लोड को बढ़ाया, तो उस कंडीशन में क्या हुआ, लोड को बढ़ाया, आर्मेचर की धारा बढ़ी, लेकिन आर्मेचर में इस सीरीज शंट फील्ड वाइंडिंग की मान लो या क्षेत्र कुंडल की मान लो, क्षेत्र कुंडल मान लो, ये पोल मान लो, ये पोल धीरे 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 संतृप्त हो जाएंगे। जब तक मुख्य चुंबकीय फ्लक्स का मान स्थापित होता रहेगा, ईएमएफ का मान बढ़ता रहेगा। अब सभी जनित्रों में क्या होता है कि जब इसमें धारा का मान बढ़ता है, इसमें धारा का मान बढ़ता रहेगा, क्योंकि यहाँ से वो लगाएंगे अपन यहाँ ये रियोस्टेट लगा दिए, रियोस्टेट के कारण धारा का मान को बढ़ाया, धारा के मान धीरे धीरे बढ़ाते गए, चुंबकीय फ्लक्स का मान बढ़ता गया, धारा का मान धीरे धीरे बढ़ाते गए, इसका मान कम करेंगे धारा का मान बढ़ेगा और चुंबकीय फ्लक्स का मान बढ़ता गया। देखो धारा का मान बढ़ता गया तो एक कंडीशन ऐसी आएगी कि ये पोल कौन से, ये जो हम वाइंडिंग जिस पोल पे कर रखे ये पोल संतृप्त अवस्था प्राप्त कर लेंगे। पोल क्या होंगे, ये संतृप्त हो जाएंगे। जब ये पोल संतृप्त हो जाएंगे तो इसका मतलब कि मुख्य चुंबकीय फ्लक्स अब बढ़ना बंद हो जाता है। अब चाहे आप इनमें धारा का मान कितना भी बढ़ाएं, जब ये फील्ड वाइंडिंग के कारण मुख्य चुंबकीय पोल जो संतृप्त सेचुरेशन अवस्था प्राप्त कर लेते हैं, इसका मतलब अब इनमें धारा का मान बढ़ाइए चाहे मत बढ़ाइए, ये और अधिक चुंबकीय फ्लक्स स्थापित नहीं कर सकते। इसका मतलब ये आ गया कि अब मुख्य चुंबकीय फ्लक्स बढ़ने वाला नहीं है। लेकिन अब धीरे धीरे आप लोड तो फिर भी बढ़ा रहे हैं, लोड फिर भी बढ़ाएंगे, लेकिन इसका चुंबकीय फ्लक्स, कौन सा चुंबकीय फ्लक्स, ये ये फाई एम जहां आता है, ये बढ़ना बंद हो गया। और बढ़ेगा कौन सा, आर्मेचर का चुंबकीय फ्लक्स तो बढ़ा ही रहे हैं, क्योंकि आपने लोड के I L को बढ़ाया और आप लोगों को पता है, देखो I L, ये I L बढ़ेगी तो आई ए का मान बढ़ेगा, और आई ए का मान बढ़ेगा तो फाई ए का मान बढ़ेगा, लेकिन फाई एफ का मान बराबर स्थिर होगा, ये बराबर बराबर रहेगा। अब ये बढ़ने वाला नहीं है, नहीं बढ़ेगा। क्यों नहीं बढ़ेगा? क्योंकि ये संतृप्त अवस्था प्राप्त कर लेते हैं। तो फिर धीरे धीरे ये चुंबकीय फ्लक्स बढ़ेगा, ये चुंबकीय, अब क्या होगा, ये चुंबकीय फ्लक्स आर्मेचर का चुंबकीय फ्लक्स इसको कमजोर करेगा। अब क्या है, इसको डाउन करना शुरू कर देगा, ठीक है। तो कंडीशन क्या आएगी, देखो मैं आपको फिर बताता हूं कि Armature Reaction के शुरू होने के बाद, गौर से देखो, Armature Reaction शुरू होने के बाद, यहां देखो Armature Reaction शुरू होने के बाद अर्थात चुंबकीय विक्षोभ प्रभाव के बाद, चुंबकीय विक्षोभ प्रभाव शुरू होने के बाद जनित्र के पोल संतृप्त अवस्था प्राप्त कर लेते हैं, संतृप्त हो जाते हैं। उसके बाद भी यदि लोड बढ़ाया जाता है, ठीक है ना, तो I L का मान बढ़ेगा, I L का मान बढ़ेगा तो आई ए आर्मेचर में धारा का मान बढ़ेगा, आर्मेचर में धारा का मान बढ़ेगा तो आर्मेचर का चुंबकीय फ्लक्स बढ़ेगा, और आर्मेचर के चुंबकीय फ्लक्स के अधिक होने से मुख्य चुंबकीय फ्लक्स कमजोर पड़ जाएगा। मैंने आपको बताया जब ये कमजोर पड़ना शुरू हो जाता है, जब तक तिरछा हुआ तब तक स्पार्किंग से ही काम चल गया, लेकिन जब ये कमजोर हो जाएगा किसके बदले में, क्योंकि ये अधिक होगा, और ये ये अधिक क्यों होगा, क्योंकि आप धीरे धीरे लोड को बढ़ा ही रहे हो, तो ये कमजोर पड़ना शुरू हो जाएगा। तो मुख्य चुंबकीय फ्लक्स जब कमजोर पड़ना शुरू हो जाता है कब, जब पोल संतृप्त हो जाते हैं। तो पोल संतृप्त हो जाने के बाद मुख्य चुंबकीय फ्लक्स कमजोर पड़ेगा, तो आप लोगों को पता है कि ई समानुपाती होता है, ई समानुपाती किसके होता है, फाई के। फाई कौन से के, फाई एम या एफ, मुख्य चुंबकीय फ्लक्स के। अब मुख्य चुंबकीय फ्लक्स ही कमजोर हो गया है, फाई एम का मान डाउन हो गया है, तो क्या ई का मान डाउन नहीं होगा?
क्या ई का मान डाउन होगा तो वीटी का मान डाउन नहीं होगा? तो इसलिए कहते हैं कि मुख्य चुंबकीय फ्लक्स जब कम हो जाता है तो ये कम होगा, देखो फाई एम का मान, फाई का मान कम होगा तो ई का मान अवश्य कम होगा, और ई का मान अवश्य, ई का मतलब कि जनरेट ईएमएफ आर्मेचर में कम होगा, ये कम होगा। इसके बदले में देखो आर्मेचर के इसके बदले में क्या होगा, ये आपका टर्मिनल वोल्टेज का मान भी कम हो जाएगा। इसलिए मैंने आपको बताया कि बार बार पढ़ते आ रहे हैं कि Armature Reaction होने से टर्मिनल वोल्टेज का मान कम होता है, Armature Reaction उत्पन्न होने से टर्मिनल वोल्टेज का मान कम होता है। क्यों होता है? क्योंकि आर्मेचर का चुंबकीय फ्लक्स इतना मजबूत प्रभावशाली हो जाता है क्योंकि वो मुख्य चुंबकीय फ्लक्स को कमजोर कर देता है। फिर भी आप लोग लोड बढ़ाओगे, आप धीरे धीरे लोड को बढ़ाते चले जाएंगे तो मुख्य चुंबकीय फ्लक्स का मान कमजोर होता चला जाएगा और वोल्टेज गिरना शुरू हो जाएगा। इसलिए आपने अभिलक्षण पढ़े होंगे सभी जनित्रों के कि जनित्र ब्रेकडाउन हो जाता है, जनित्र क्या होता है, ब्रेकडाउन हो जाता है और शॉर्ट सर्किट हो जाता है। ब्रेकडाउन का मतलब कि ईएमएफ का मान ही कम हो गया। क्यों कम हो गया? Armature Reaction के कारण हो गया। Armature Reaction में कौन सा प्रभाव हुआ? विचुंबकन का प्रभाव हुआ। विचुंबकन का प्रभाव होने से क्या होगा? मुख्य चुंबकीय फ्लक्स का मान कम हो गया और आर्मेचर में ईएमएफ का मान कम और चुंबकीय और जनित्र ब्रेकडाउन हो जाएगा और जनित्र शॉर्ट सर्किट होकर जल जाएगा। ये कंडीशन आती है। तो दो कारण हो गए कि विचुंबकन का प्रभाव होने से क्या होगा, जनित्र में ईएमएफ का मान कम होगा। Cross Magnetic Effect होने से क्या होगा, बुरशों पर स्पार्किंग होगी। ठीक है, तो ये होती है। अब विचुंबकन का क्रॉस चुंबकीय विक्षोभ प्रभाव का विचुंबकन का प्रभाव कब उत्पन्न होता है? जब इसके पोल संतृप्त हो जाते हैं। तो जनित्र के पोल संतृप्त होने तक Armature Reaction के कारण चुंबकीय विक्षोभ प्रभावी रहता है। आगे कंडीशन, तो इसका यदि आपको मैं ग्राफ बना के दिखाऊं, देखो इसका किसका, इसका ग्राफ, इसका यदि ग्राफ देखे, देखो ये और ये, गौर से देखना, ये I L का मान और ये ई का मान, गौर से देखना, ये I L का मान, ये ई जी का मान। मानना कि ई जी यहां पे था, आप लोगों को ई जी का मान यहां पे था ये। अब धीरे धीरे Armature Reaction शुरू हुई, ठीक है, और टर्मिनल वोल्टेज का मान कम होगा। ये कंडीशन कब थी? जब पोल संतृप्त अवस्था प्राप्त करते हैं, ये, ये कंडीशन थी। यहां पे तक मान लीजिए कि वोल्टेज का मान 100 वोल्ट आता है। फिर Armature Reaction शुरू होती है, इसका चुंबकीय फ्लक्स को प्रभावित करता है, ये कमजोर होता है तो ईएमएफ का मान घटना शुरू हो जाता है और कंडीशन क्या आती है, वोल्टेज घटना शुरू हो जाएगा ऐसे। अब ये फिर भी आप लोग बढ़ा रहे हो तो लास्ट में ये कंडीशन ऐसी आती है कि वोल्टेज का मान ही जीरो हो जाता है, लेकिन ये कंडीशन ऐसी आती है। ये कब कम हुआ? ये ए आर ड्रॉप के कारण, इसको कहते हैं Armature Reaction ड्रॉप। ये आप लोग हर बार पढ़ते आ रहे हो। तो ये तो थी आपकी Armature Reaction पैदा होती है तो क्या होता है, टर्मिनल वोल्टेज का मान घट जाता है। दो कंडीशन आ गई आपके पास। तो अब क्या बच गया आप लोगों के सामने, इसके प्रभाव को, इसके निराकरण कैसे, इसका सॉल्यूशन क्या करेंगे कि Armature Reaction को समाप्त करने के लिए क्या करना चाहिए, जनित्रों में क्या स्थिति की जाती है, कुछ कहा जाता है या कुछ और कुछ इक्विपमेंट जोड़ा जाता है, वो पढ़ेंगे अगले वीडियो में। तो दोस्तों आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही था।
अगले वीडियो में पढ़ेंगे कि चुंबकीय प्रतिक्रिया को समाप्त कैसे करें, इसके उपाय क्या है, निवारण क्या है, निवारण पढ़ेंगे। तो आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही है। वीडियो अच्छा लगे या वीडियो समझ में आए तो लाइक करना, शेयर करना। जो दोस्त पहली बार वीडियो को देख रहे हैं वो इलेक्ट्रिशियन थ्योरी का संपूर्ण अध्ययन निमी पैटर्न के आधार पर पूरा करने के लिए या पढ़ने के लिए Dandia Electrical Study चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। Thank you, धन्यवाद दोस्तों।